हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और ये क्वेश्चन जरूर देखने को मिलता है बच्चों बर्धमान और हा्समान से, और बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन होता है और आप लोग डर जाते हो, लेकिन इसे आप दो मिनट में कर सकते हो। कैसे? जैसे आपके पास कोई भी एक फलन दे रखा है, इसमें बोला है कि पहले तो चेक करो बर्धमान या हा्समान है। अच्छा, बर्धमान और हा्समान के लिए ये भी चेक करने के लिए दिया रहता है कि इस अंतराल पर चेक करो, यदि नहीं है तो फिर हमको अंतराल निकालना पड़ता है, यही कंडीशन है। तो हम इसी के माध्यम से पहले अंतराल निकालते हैं। तो हल करते समय सबसे पहले क्या करना, आपको यहाँ पे मेथड समझना बच्चों, एग्जाम में क्लियर है, पूछा ही जाएगा। तो जैसे मान लीजिए आपके पास फलन दिया है, वो फलन दिया है कौन सा, एफ एक्स। एफ एक्स का मान कितना है, five x square plus seven x minus thirteen. अब बच्चों जैसे ही आप लोग इसका अवकलन करोगे, तो जब अवकलन करोगे तो एफ डैश एक्स हो जाता है। एक्स स्क्वायर का अवकलन टू एक्स होता है, तो टू एक्स टू का मल्टीप्लाई कर देंगे तो टेन एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर एक्स का अवकलन एक हो गया तो बचा सात, बाकी तेरह जो है वो आपका कांस्टेंट है, कांस्टेंट का अवकलन जीरो है, ठीक है। अब कंडीशन ये है कि कहीं ना कहीं बर्धमान फलन के लिए, बर्धमान फलन के लिए इसका मान अधिक होना चाहिए, बर्धमान के लिए इसका जो है अधिक होना चाहिए। तो यहां पर हम अंतराल के लिए करेंगे, अंतराल के लिए हम अपने मेथड से बताते हैं, ठीक है। अंतराल के लिए क्या करेंगे बच्चों, हम एफ डैश एक्स को जीरो के बराबर लेकर चेक करेंगे, तो आपका ten x plus seven equal zero हो गया, तो ten x equal minus seven हो गया, तो आपका एक्स इक्वल हो गया बच्चों आपका यहाँ पर माइनस सेवन अपान कितना हो गया टेन। अब यहाँ पर एक सरल रेखा बना लो, सरल रेखा में यहाँ पे एक बिंदु है, मूल बिंदु, और ये माइनस है, मतलब इधर कहीं पे होगा, इधर पे कहीं पे होगा। तो मैं मान के चलता हूं कि यहाँ पे है, यहाँ पे जीरो से जस्ट पास में ही होगा। ये एक ये प्रतिच्छेदी रेखा है जहाँ पे x जो है, x बराबर आपका माइनस सात बटे दस। अब इधर चलेंगे तो माइनस अनंत और इधर चलेंगे तो प्लस अनंत, क्योंकि जीरो का कोई जिक्र ही नहीं है एक प्रकार से, केवल एक ही वैल्यू पुट हुआ है, ठीक है। मतलब यहाँ पर इसको हम दो असंयुक्त अंतराल में कहीं ना कहीं जो हमारा एक सरल रेखा, जो हमारा सरल रेखा, सरल रेखा x बराबर माइनस सात बटे दस, ये जो हमारा है ये वास्तविक रेखा को दो असंयुक्त अंतराल में बांटती है। वास्तविक रेखा को, वास्तविक रेखा को दो असंयुक्त को दो असंयुक्त अंतराल, कौन कौन सा अंतराल मिला बच्चों, एक इधर चलेंगे माइनस में, मतलब माइनस अनंत से माइनस सात बटे दस व माइनस सात बटा दस से अनंत, दो असंयुक्त अंतराल में विभाजित करती है।
विभाजित करती है। ठीक, ये तरीका हो गया। अब जैसे ही हम दो अंतराल है इसी पे चेक करेंगे, जब इससे चेक करेंगे बच्चों तो अंतराल पहले लेते हैं माइनस वाला अंतराल, अंतराल यदि हम माइनस अनंत से माइनस सात बटा दस में जो एफ डैश एक्स है, एफ डैश एक्स, देखो एफ डैश एक्स कहाँ है बच्चों, एफ डैश एक्स है, इसमें आपको वैल्यू पुट करना है और वैल्यू पुट करेंगे इनके बीच का कोई भी, अब जैसे माइनस दो ही ले लेते हैं, जैसे एफ डैश एक्स जो है यहाँ पे माइनस दो ले लेते हैं, तो जब माइनस दो रखेंगे, माइनस दो रखेंगे बच्चों तो कितना आएगा, दस दूना बीस माइनस में आएगा, मतलब वैल्यू जो होगा छोटा होगा जीरो से। एग्जाम्पल के रूप में x बराबर माइनस दो लेने पर मैं समझा रहा हूं, एफ डैश एक्स बराबर हो गया जो आपका माइनस माइनस दो प्लस सेवन, तो दस दूना बीस यानी माइनस तेरह जो जीरो से छोटा होगा। सही है कि नहीं? मतलब यदि वैल्यू जीरो से छोटा आ रहा है तो इस पर क्या है, हासमान है बच्चों। ठीक है, हासमान है, मतलब फलन जो आपका फलन एफ डैश एक्स है, ठीक है, अंतराल, अंतराल किसमें, माइनस अनंत से माइनस सात बटे दस में क्या है, हासमान है। क्या बच्चों, हासमान है। क्लियर है। दूसरा कंडीशन, अंतराल एक और है हमारे पास, अंतराल माइनस सात बटा दस से अनंत में, जैसे आप इससे अधिक लोगे तो जैसे दो ही ले लो, x बराबर दो लेने पर एफ डैश एक्स बताओ कितना होगा, दस दूना बीस धन सात मतलब सत्ताईस, जीरो से बड़ा है, इसलिए जीरो से भी बड़ा है बच्चों, इसलिए अंतराल माइनस दस, माइनस सात बटा दस से अनंत में फलन कैसा बच्चों, बर्धमान है, बर्धमान है। तो ये बर्धमान और हासमान से क्वेश्चन डेफिनेट पूछा ही जाता है। मैं दो चार क्वेश्चन करा देता हूं ताकि यदि तरीका आपको पता रहेगा तो आप आसानी से कर सकते हो, यदि तरीका नहीं पता है बच्चों तो बिल्कुल आपसे नहीं बनेगा, चाहे कोई कितना भी कर ले। जैसे एक सिंपल क्वेश्चन देता हूं कि दिखाइए कि, सिद्ध कीजिए कि, या कि दिखाइए कि, क्वेश्चन है आपका, दिखाइए कि, केवल मेथड समझना है, ये मैं नहीं कहता हूं कि यही क्वेश्चन आएगा, मेथड आपको समझना पड़ेगा। दिखाइए कि जो एफ एक्स है, x cube minus three x square plus four x, ठीक है, जहां पर एक्स जो है रियल नंबर है, ठीक है, आर पर बर्धमान है, क्या है, बर्धमान है। अब बर्धमान है, आर मतलब रियल नंबर, कुछ भी रख दो, रियल नंबर वास्तविक संख्या माइनस प्लस भिन्न कुछ भी रख दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हल करते हैं बच्चों, हल करते समय हमारे पास एफ एक्स है ऑलरेडी, कितना है, x cube minus three x square plus four x, ठीक। अब जैसे इसमें आपको अवकलन करना है तो एफ डैश एक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक्स क्यूब का तीन सामने आएगा, तीन में एक घटेगा तीन एक्स स्क्वायर, फिर यहाँ पर दो सामने आएगा तो छह एक्स हो जाता है, और यहाँ पर एक्स का अवकलन एक तो प्लस चार हो गया। ठीक है, ये तो ठीक है, इतना तो क्लियर है सर, इतना तो ठीक है। हमारा एफ एक्स था, एफ डैश एक्स है। इसको थोड़ा सा और कैलकुलेट करें तो कुछ इसको इस प्रकार से तीन एक्स स्क्वायर है माइनस का छह एक्स प्लस तीन धन एक कर दें। ऐसा क्यों सर? क्योंकि तीन बाहर लेंगे तो x square minus two x plus one आता है। ऐसा भी क्यों? क्योंकि यहां पर आप देखो तो एक्स माइनस वन का स्क्वायर हो गया। अब इस पर कोई भी वैल्यू रखो, है ना, एक्स बिलोंग टू आर के लिए जो एफ डैश एक्स मान आएगा, कुछ भी रखो माइनस प्लस कुछ भी, ये प्लस ही देगा। ठीक है, एफ डैश एक्स जीरो से बड़ा होगा, कुछ भी वैल्यू रखो क्योंकि वर्ग लग गया ना। क्या है, एक्स बिलोंग टू आर के लिए, मतलब एक्स के कोई भी अवयव ले लो आप जो कि आर का अवयव है, ये वर्ग लगा है मतलब ये प्लस ही देगा। ठीक है, अतः अतः फलन जो आपका एफ दे के रखा है वो आर पर यानी रियल नंबर पर क्या है बच्चों, बर्धमान है। यही तो चेक करना था, बर्धमान चेक करना था। बर्धमान मतलब जीरो से बड़ा आ जाए तो आपका क्या हो जाता है बच्चों, बर्धमान कहला जाता है। एक और क्वेश्चन करता हूं, मेरे पास एफ एक्स है, ठीक है, two x cube minus twenty four x plus five. इसमें हमको बर्धमान या हासमान चेक करना है, बर्धमान और हासमान मतलब अंतराल भी निकालना बच्चों, अंतराल भी बिल्कुल सिंपल तरीके से करेंगे। आप लोगों को मेथड सीखना है, ठीक है। हल करते हैं तो हमारे पास एफ एक्स दे रखा है, कितना है, थ्री एक्स के power, oh sorry two x, two x cube minus twenty four x plus five. जब अवकलन करते हैं बच्चों तो अवकलन करने के बाद तीन का गुणा इधर, तीन दूना छह एक्स हो जाता हो जाता है। यहाँ पे एक्स का अवकलन कितना हो जाएगा, तीन दूना छह हो जाएगा और तीन में घटेगा दो आएगा और ये चौबीस हो गया। ठीक, यहां तक है, ठीक है, यहां तक क्लियर। अब बच्चों थोड़ा सा ये पांच है, इसका जीरो हो जाएगा, तो x के सापेक्ष अवकलन कर दिया, हिंदी लिखने की जरूरत नहीं है। अब बच्चों अंतराल के लिए हमको क्या करना पड़ता है, अंतराल निकालना है। अंतराल के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एफ डैश एक्स बराबर जीरो करना पड़ेगा, मतलब छः एक्स स्क्वायर माइनस चौबीस बराबर जीरो करना पड़ेगा। छः बाहर ले लो तो एक्स स्क्वायर माइनस चार आ जाता है। बच्चों ये जो छः है ये एक्स माइनस दो और एक्स प्लस दो में टूट सकता है, मतलब ये छः तो उधर जाएगा तो खत्म हो जाएगा, तो एक्स बराबर आपका दो आ गया और वह एक्स बराबर आपका माइनस दो आ गया। मतलब ये जो सरल रेखा है, यहाँ पर आपका माइनस दो आ गया, यहाँ पर आपका प्लस दो, यहाँ पर अनंत, यहाँ पर माइनस अनंत, ठीक है। ये जो वास्तविक रेखा है इसको, है ना, यहाँ पर यदि x बराबर में बात करूं तो x जो है दो और x और माइनस दो, इसको तीन असंयुक्त अंतराल में बांटता है। मतलब जो सरल रेखाएं, सरल रेखाएं हमें मिले, एक भाई सरल रेखा ही है, x बराबर दो व x बराबर माइनस दो, वास्तविक रेखा को, वास्तविक रेखा को तीन असंयुक्त अंतराल, असंयुक्त अंतराल, तीन असंयुक्त अंतराल, एक तो माइनस अनंत से माइनस दो, देखो, फिर आपका माइनस दो से दो, ठीक, व दो से अनंत में क्या करता है, विभाजित करता है, विभाजित करता है। बिल्कुल सिंपल है। अब तीन असंयुक्त अंतराल मिल गए तो हमको क्या करना पड़ेगा बच्चों, तीनों को चेक करना पड़ेगा। तो पहला अंतराल ले लेते हैं, अंतराल माइनस अनंत से माइनस दो में जो एफ डैश एक्स है, बताओ क्या आएगा। जैसे मैं यहाँ पे इसके बीच में माइनस तीन ले लेता हूँ, जब माइनस तीन रखूंगा बच्चों तो ये वर्ग हो जाएगा, तीन त्रिकाई नौ, ठीक है, तीन त्रिकाई नौ और नौ छक्का, तीन त्रिकाई नौ हो गया, और नौ छक्का चौवन होता है, चौवन में चौबीस घटाएंगे तो प्लस में आएगा, ठीक है। इसके लिए क्या आता है, जीरो से बड़ा आता है, ठीक है। अंतराल मतलब इसमें अंतराल एफ डैश एक्स, एग्जाम्पल री मान ली एक्स बराबर माइनस तीन, तो एफ डैश एक्स भाई इनके बीच का ही अभी अब लिए ना, एफ डैश एक्स बराबर कितना आता है जानते हो आप, तीन रखो ना, तीन त्रिकाई नौ, नौ छक्का चौवन, चौवन में आप चौबीस घटा दो तो आपका तीस आया, जो कि जीरो से बड़ा है, ठीक है। तो अंतराल, अंतराल जो आपका माइनस अनंत से माइनस दो में फलन कैसा बच्चों, फलन बर्धमान है, क्या है, बर्धमान है। अब यहाँ पे बर्धमान या हासमान सीखना है, ठीक है। दूसरा अंतराल ले लेते हैं, अंतराल मान के चलता हूं माइनस दो और दो के लिए, इन दोनों के बीच में एक है कि नहीं, एक रख दो जरा, एक रखोगे बच्चों तो माइनस आएगा, एक रखो तो माइनस आएगा, माइनस एक रख, माइनस एक भी रख सकते हैं तो आपका माइनस आएगा। के लिए जो एफ डैश एक्स है वो आपका जीरो से छोटा है, इसलिए फलन माइनस दो दो पर हासमान है बच्चों, क्या है, हासमान है। फिर अंतराल अंतराल दो से अनंत पर, मतलब तीन रख दो, ठीक है, अभी तो यहाँ पे माइनस तीन रखे थे, इस बार तीन रख दो, चार रख दो, पांच रख दो, कुछ रखो, पांच रख दो, पचम पच्चीस और पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, डेढ़ सौ में चौबीस घटाओगे तो प्लस ही आएगा, मतलब एफ डैश जो एक्स है वो जीरो से बड़ा है। अतः अंतराल, अंतराल दो और अनंत पर फलन कैसा बच्चों, बर्धमान है। क्या है, बर्धमान है। तो बर्धमान या हा्समान, और एग्जाम में ऐसे ही इजी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। मैं सिर्फ आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, बर्धमान और हा्समान से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये बर्धमान और हा्समान का तरीका सीख लो, केवल मैं मेथड ही समझा सकता हूं बच्चों, इतना लंबा चौड़ा यदि आप शिवलाल की बुक खोलो, युगबोध की बुक खोलो, तो यहाँ पे सौ सौ क्वेश्चन मिल जाएंगे, लेकिन तरीका आपको समझा दिया कि यह संयुक्त अंतराल आपको मिल गया, उस अंतराल को हमको एफ डैश एक्स में वैल्यू पुट करना है। यदि आपका फाइंड हो गया जीरो से बड़ा तो बर्धमान, जीरो से छोटा तो आपका हा्समान, सिंपल और कुछ भी नहीं, ठीक।